corona vaccine से जुड़े हुए 10 अपडेट्स आपके साथ ये वीडियो में शेयर करने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा ज़रूर से देखें। नए हो चैनल पर अगर पहली बार आए हो तो चैनल को कर दो सब्सक्राइब और साथ ही दबा दो बेल के आइकन को ताकि आप कोई भी अपडेट मिस ना करो। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सभी से, अगर वीडियो पसंद आ रहा है, वीडियो को अंत तक हर रोज़ देख रहे हो तो वीडियो को शेयर भी कर दो ताकि ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुँचे। मैं बहुत ही कम समय में एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन डेली मॉर्निंग आपके साथ शेयर करता हूँ। पहला अपडेट केसेस से जुड़ा हुआ है, तो सिक्सटी टू थाउजेंड के आसपास केसेस पिछले काफ़ी दिनों से जो है वो रह रहे हैं। अगला अपडेट जो है वो 18 प्लस के लिए। अब अगर 18 प्लस किसी को वैक्सीन चाहिए तो प्री रजिस्ट्रेशन मतलब कोविन पे रजिस्ट्रेशन करने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली सेंटर पे जाके भी वैक्सीन जो है वो ले सकते हो। अगला अपडेट जो है वो सीरम इंस्टीट्यूट भारत बायोटेक से जुड़ा हुआ है। तो वो लोग जो है वो government से आ, मतलब आशा बना रखे हैं कि प्राइस जो है वो बढ़ानी पड़ेगी। government को कुछ अभी के टाइम में वन फिफ्टी रुपीज़ से लेके टू हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़ के बीच में जो है वो दोनों वैक्सीन के डोजेस बढ़ रहे हैं। अब अगर ये इंक्रीज़ होता है तो कितना प्राइस जाता है वो देखने वाली चीज़ है, लेकिन इसमें आ, जो नॉर्मल इंडियन सिटीज़न है उसको कुछ भी पे नहीं करना होगा। ये उनके लिए हमेशा फ्री में ही रहने वाली, अभी भी फ्री में है और आफ्टर the pandemic जब रेगुलर बेसिस पे इसे कंज्यूम करना होगा तब भी ये फ्री में ही रहेगी। अगला अपडेट जो है वो जुड़ा हुआ है extension of Covishield dose dosage interval. तो आप सभी को पता है कि कुछ पहले कुछ फोर वीक्स का टाइम था, उसके बाद अभी जो है वो नाइन्टी डेज़ के आसपास टाइम चला गया है, जो काफ़ी बढ़ चुका है। तो ऐसे में जो है government ऑफ इंडिया का ये कहना आया है कि भाई ये एक जो है वो साइंस बेस्ड एक्सपेरिमेंट से जो रिज़ल्ट मिला था उसी के बेस पे ये किया गया है और मेरे हिसाब से ये एक अच्छा डिसीज़न है। हाँ, आपको लगेगा मुझे सेकंड डोज नहीं मिला है, आपको काफ़ी लंबा वेट करना पड़ेगा, लेकिन जब आपको सेकंड डोज मिलेगा तो उससे काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंसी मिलेगी। अगर आप मुझे कंटिन्यूसली फॉलो कर रहे हो तो आपको पता होगा कि जब कोविशील्ड का डेटा बाहर आया था तो दो डोज लेने के बाद सिक्सटी टू परसेंट एफिशिएंसी के आसपास एफिशिएंसी निकल के आई थी, लेकिन जब इंटरवल को बढ़ाया जाता है तो अप टू नाइन्टी परसेंट भी हो सकती है ये, तो आपको वेट ज़रूर से करना चाहिए। अगला अपडेट जो है वो जुड़ा हुआ है फर्स्ट कोविड वैक्सीन डेथ के साथ। तो यहाँ पे इंडिया में एक ऐसी डेथ हुई है sixty eight year old male की, जिन्होंने वैक्सीन ली और थर्टी मिनट्स में ही एलर्जी की वजह से यहाँ पे उनकी डेथ जो है वो हुई है। ये एक जो ये देख रहे हो ब्लू में एनाप्लेक्सिस, ये एक जो है वो एक आप कह सकते हो कि एलर्जी बेस्ड डिजीज़ है, वैक्सीन लेने के बाद एलर्जी हुई है और उसमें डेथ जो है हुई। अब देखते हैं आगे इस पर क्या एग्जैक्टली बताया जाता है। अगला अपडेट जो है वो जुड़ा हुआ है यूनाइटेड स्टेट्स के साथ। तो जो भी स्टूडेंट जो है यूनाइटेड स्टेट्स में पढ़ने जा रहे हैं उन्हें वैक्सीन लिया है ऐसा प्रूफ सबमिट करने की ज़रूरत नहीं है। They just need to submit COVID nineteen negative report seventy two hours prior, मतलब आपको सिर्फ एक R T P C R test ही करवाना पड़ेगा।
अगला अपडेट जो है वो जुड़ा हुआ है एस्ट्राजेनेका के साथ। तो एस्ट्राजेनेका एक एंटीबॉडी कॉकटेल बना रही है, तो उसमें जो है वो फेल हुए हैं कोविड प्रिवेंट, जो कोविड के सिम्टम्स है वो प्रिवेंट नहीं हो रहे। अब देखते हैं एग्जैक्टली कितना एफिशिएंट निकल के आता है। यहाँ पे अभी के स्टडी में जो है वो सिर्फ थर्टी थ्री परसेंट इफेक्टिव है, जो कहीं पे भी क्लोज नहीं है कि उन्हें U S F D approval मिले। यहाँ पे अगला अपडेट जो है वो जुड़ा हुआ है जीएसटी के साथ। तो जीएसटी रिलीफ जो है वो दी जाएगी कोविड आइटम्स पे। तो यहाँ पे वो अभी भी जो स्टॉक है उस पर भी लागू पड़ेगा, जो आने वाला स्टॉक है उस पर भी लागू पड़ेगा। कोविड आइटम्स है, कोविड वैक्सीन नहीं है। कोविड वैक्सीन पे फाइव परसेंट जी जो है वो रहेगा ही। लास्ट अपडेट पे चलते हैं, सेकंड लास्ट अपडेट सॉरी, जो जुड़ा हुआ है कोवोवैक्स के साथ। तो कोवोवैक्स जो है वो एक नोवावैक्स की वैक्सीन है, जिसके बारे में मैंने कल ही आप सभी को बताया था, जो है नाइन्टी परसेंट के आसपास एफिशिएंसी निकल के आती है। तो government जो है वो कोवोवैक्स को ट्रायल बच्चों के लिए बहुत ही जल्दी परमिशन देने वाली है। और एक अच्छी खबर ये है कि सीरम इंस्टीट्यूट इंडिया ने जो है वो रिस्क लेके लास्ट मंथ ही ये वैक्सीन के कुछ डोजेज़ बनाना स्टार्ट कर दिए थे। तो जब इसे अप्रूवल मिलेगा तो कुछ डोजेज़ जो है वो हो गए। लास्ट अपडेट जो है वो जुड़ा हुआ है टिंडर के साथ। तो टिंडर भी एक नया फीचर इंट्रोड्यूस करने वाला है। हालांकि ये सभी ऐप से मुझे तो कुछ ज़्यादा फ़र्क पड़ता नहीं, कभी यूज़ नहीं किया है, लेकिन वहाँ पे भी कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन का स्टेटस वहाँ पे दिखाएगा कि आपने वैक्सीन ली है या नहीं। आशा रखता हूँ आज का कोरोना वैक्सीन का अपडेट वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। आया है यहाँ तक वीडियो को देखा है ना, तो एक लाइक का बटन तो बनता है, लाइक कर दो, वीडियो को कर दो शेयर, ताकि आप भी ये वीडियो देखो और आपके साथ साथ ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुँच पाए। अगले वीडियो में आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।